इससे पूर्व के वीडियो में हमने सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम का अध्ययन किया था। आज हम उसी कड़ी में समसीमांत उपयोगिता नियम अथवा इसे प्रतिस्थापन का नियम भी कहा जाता है का अध्ययन करेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मनुष्य की आवश्यकताएँ अनंत है और उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उसके पास साधन सीमित है। तो प्रत्येक विवेकशील उपभोक्ता अपने सीमित साधनों से यथासंभव अधिक से अधिक आवश्यकताओं की पूर्ति कर अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करने का प्रयास करता है। इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए <clears throat> उसे अपने उपभोग में कम उपयोगिता वाली वस्तुओं के स्थान पर अधिक उपयोगिता वाली वस्तुओं को प्रतिस्थापित करना होता है। और प्रतिस्थापन की ये प्रक्रिया तब तक चलती है जब तक कि उपभोक्ता को अपने खर्च से प्रत्येक वस्तु के उपभोग में सीमांत उपयोगिता समान या लगभग समान नहीं हो जाती। इसी प्रकार से उत्पादक अपने अधिकतम लाभ के लिए कम उत्पादक साधन के स्थान पर अधिक उत्पादन उत्पादक साधन को प्रतिस्थापित करता है और तब तक प्रतिस्थापन की प्रक्रिया चलती है जब तक कि प्रयोग में सभी साधनों की सीमांत उत्पत्ति समान नहीं हो जाती है। उपभोग में प्रतिस्थापन नियम को समसीमांत उपयोगिता के नियम से भी जाना जाता है, क्योंकि प्रत्येक उपभोक्ता अपनी सीमित आय से अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करने के लिए अपने खर्च को विभिन्न प्रयोगों में इस प्रकार से बांटता है कि प्रत्येक प्रयोग में सीमांत उपयोगिताएँ समान या लगभग समान हो जाए। सबसे पहले इस नियम का उल्लेख सन अठारह सौ अट्ठावन में एक जर्मन अर्थशास्त्री एच एच गोसेन ने किया था और करते हुए उन्होंने ये कहा था कि यदि सभी आवश्यकताओं को पूर्ण संतुष्टि के बिंदु तक तृप्त करना संभव न हो तो अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि विभिन्न आवश्यकताओं की संतुष्टि उस बिंदु पर रोक दी जाए जहां उसकी तीव्रता समान हो जाए। और इसी कारण से इसे जो है गोसेन का द्वितीय नियम या दूसरा नियम, सेकेंड लॉ ऑफ गोसेन भी कहा जाता है। कई बार पूछा जाता है दो नंबर का सवाल कि गोसेन का द्वितीय नियम क्या है, तो समसीमांत उपयोगिता नियम गोसेन का द्वितीय नियम है। सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम का भी सबसे पहले उल्लेख गोसेन ने ही किया था, इसलिए उसे गोसेन का प्रथम नियम कहा जाता है। तो गोसेन का प्रथम नियम कौन सा है? सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम, और द्वितीय नियम है उसका समसीमांत उपयोगिता नियम। अब सीमित साधनों से अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करने के इस मानवीय आचरण को अर्थशास्त्र में विभिन्न नामों से जाना जाता है। प्रत्येक उपभोग में उपभोक्ता अपने व्यय से समान सीमांत उपयोगिता प्राप्त करने का प्रयास करता है, इसलिए हम इसे समसीमांत उपयोगिता नियम कह करके पुकारते हैं। कम उपयोगिता वाली वस्तु के स्थान पर अधिक उपयोगिता वाली वस्तु को प्रतिस्थापित करने के कारण इसे प्रतिस्थापन का नियम भी कहा जाता है। खर्च में उचित ढंग अपनाने के कारण इसे व्यय का सिद्धांत, लॉ ऑफ़ स्पेंडिंग, और अपने सीमित आय के व्यय से अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करने के प्रयास के कारण इसे अधिकतम संतुष्टि का नियम भी कहा जाता है। इसे तटस्थता का नियम, मितव्ययता का नियम, उपभोग का नियम, आनुपातिकता का नियम और आवंटन का नियम भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से इसके कई नाम हैं और उत्पादन, उपभोग प्रत्येक क्षेत्र में जो है यह नियम लागू होता है। प्रोफेसर मार्शल ने इस नियम को परिभाषित करते हुए कहा है कि यदि एक व्यक्ति के पास एक ऐसी वस्तु है जिसे वह विभिन्न प्रयोगों में लगा सकता है तो वह उस वस्तु को विभिन्न प्रयोगों में इस प्रकार से बांटेगा कि प्रत्येक प्रयोग में उसे समान या लगभग समान उपयोगिता प्राप्त हो। क्योंकि यदि उसकी सीमांत उपयोगिता किसी एक प्रयोग में दूसरे की अपेक्षा अधिक होती है तो वह दूसरे प्रयोग में इसकी कुछ मात्रा हटाकर पहले में इसका प्रयोग बढ़ाकर कुछ अधिक लाभ कमा सकता है। व्यवहारिक जीवन में ऐसी बहुत सी चीज़ें होती है जिनके अनेक उपयोग हो सकते हैं, जैसे चीनी है, चीनी से चाय बनाई जा सकती है, मिठाई, शरबत आदि बनाए जा सकते हैं। ऊन जो होती है, वूलन, उससे स्वेटर बनाए जा सकते हैं, मोजे बनाए जा सकते हैं, है ना। और इसमें मुद्रा का जो उदाहरण है वो सर्वाधिक उपयुक्त है, क्योंकि मुद्रा का प्रयोग विभिन्न कार्यों या विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किया जा सकता है। मतलब मुद्रा के रूप में इस नियम की व्याख्या अधिक स्पष्ट हो जाती है। कोई व्यक्ति अपनी सीमित आय से अधिकतम उपयोगिता प्राप्त करने के लिए इसे विभिन्न मदों पर इस प्रकार से खर्च करता है कि विभिन्न मदों में व्यय की प्रत्येक इकाई की सीमांत उपयोगिता समान हो जाए। प्रोफेसर जे के मेहता ने इस नियम की व्याख्या में अनिश्चित काल पर भी जोर दिया है। वो कहते हैं कि यदि एक निश्चित काल में कोई वस्तु कई आवश्यकताओं को पूर्ण कर सकती है तो उसकी एक निश्चित मात्रा उसे अधिकतम संतोष प्राप्त करने के लिए उसे कई अलग अलग आवश्यकताओं के बीच इस प्रकार बांटना चाहिए कि इस निश्चित काल में सभी दशाओं में उसकी सीमांत उपयोगिता लगभग समान हो जाए। आधुनिक जो अर्थशास्त्री हैं वो इस नियम को आनुपातिक सीमांत उपयोगिता नियम के रूप में परिभाषित करते हैं। जैसा कि प्रोफेसर सैमुअल्सन कहते हैं कि अगर सीमांत सॉरी अगर उपभोक्ता ने अपने उपभोग को इस प्रकार से व्यवस्थित कर रखा है कि उसे प्रत्येक वस्तु से प्राप्त हो रही सीमांत उपयोगिता उसकी कीमत के ठीक अनुपात में है, तो उसे विश्वस्त होना चाहिए कि संतुलन की इस स्थिति के परित्याग से उसे कोई लाभ नहीं होगा। यानी ऐसी स्थिति जहाँ एक रुपया एक वस्तु पर खर्च करने से जितनी उपयोगिता मिलती है, उतनी ही उपयोगिता एक रुपया दूसरी वस्तु पर खर्च करने से अगर मिल रही है तो ऐसी स्थिति में वो सर्वोत्तम उपयोग की स्थिति में है। अगर उसको इस, इससे किसी प्रकार का विचलन करेगा तो उसे किसी प्रकार का उपयोगिता में कोई लाभ नहीं होगा। प्रत्येक जो उपभोक्ता है वो अपने सीमित साधनों को अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करने के लिए विवेकपूर्ण ढंग से विभिन्न प्रयोगों में इस प्रकार से आवंटित करता है कि प्रत्येक उपभोग में उस साधन की सीमांत उपयोगिता समान या लगभग समान हो जाए। ये जो नियम है ये भी सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम पर ही आधारित है, क्योंकि जैसे जैसे हम किसी वस्तु की उत्तरोत्तर इकाइयाँ बढ़ाते जाते हैं वैसे वैसे उससे मिलने वाली सीमांत उपयोगिता घटती चली जाती है। तो उपभोक्ता विभिन्न प्रयोगों में सीमांत उपयोगिता की तुलना करता है, कम उपयोगिता वाली वस्तु के स्थान पर अधिक उपयोगिता वाली वस्तु को प्रतिस्थापित करता है और ये प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक प्रत्येक प्रयोग से मिलने वाली सीमांत उपयोगिता लगभग समान न हो जाए, है ना। अब हम एक उदाहरण ले सकते हैं। उदाहरण के रूप में हम ये कह सकते हैं कि हम मान लें कि मोहन एक व्यक्ति है जिसके पास दस रुपये है, वो दस रुपये उसको खर्च करने हैं तीन वस्तुओं पर, गेहूं, चावल और चीनी पर, है ना। तो वो किस प्रकार से खर्च करेगा कि समसीमांत उपयोगिता नियम के अनुसार वो अधिकतम संतुष्टि प्राप्त कर सके। तो ये आपके सामने जो टेबल दी हुई है, ये मोहन की गेहूं की सीमांत उपयोगिता, चावल की सीमांत उपयोगिता और चीनी की सीमांत उपयोगिता है। ये वस्तु की इकाइयाँ हैं, हम किलोग्राम कह सकते हैं इसको। एक किलो लेता है तो गेहूं से पचास के बराबर सीमांत उपयोगिता मिलती है, चावल से चालीस के बराबर और चीनी से तीस के बराबर। तो अब एक विवेकशील उपभोक्ता के रूप में मोहन सबसे पहला रुपया कहाँ खर्च करेगा? जिसकी सीमांत उपयोगिता सबसे ज़्यादा होगी, सबसे पहला रुपया वो वहाँ पर खर्च करेगा। तो यहाँ मोहन सबसे पहला रुपया यहाँ खर्च करेगा, क्योंकि इससे पचास सीमांत उपयोगिता मिल रही है जो सबसे ज़्यादा है। अब वो दूसरा रुपया कहाँ खर्च करेगा? दूसरा रुपया वो चावल पर भी कर सकता है और गेहूं पर भी कर सकता है। मान लेते हैं गेहूं ले लिया उसने, इसलिए दूसरा रुपया चावल पर खर्च करता है। तीसरा रुपया फिर वो गेहूं पर खर्च करता है, क्योंकि चालीस सीमांत उपयोगिता इसकी सबसे ज़्यादा है। अब चौथा रुपया चूंकि चावल की सीमांत उपयोगिता पैंतीस है, इसलिए यहाँ खर्च करेगा। छठा रुपया वो सॉरी पांचवा रुपया वो चीनी पर खर्च करेगा। छठा रुपया वो गेहूं पर खर्च करेगा। अब सातवां रुपया कहाँ खर्च करेगा? ये देखिए, ये पच्चीस है चीनी की सीमांत उपयोगिता यहाँ, तो यहाँ खर्च करेगा। फिर आठवां रुपया जो है वो यहाँ चावल पर कर सकता है, क्योंकि इसकी भी बीस है, इसकी भी ये, यहाँ नौवां खर्च कर देगा और यहाँ दसवां खर्च कर देगा। तो इस प्रकार से जो है वो गेहूं की मात्रा या इकाइयाँ चार लेगा, चावल की तीन और चीनी की तीन।
तो गेहूँ की जो है, जब वो चार इकाइयाँ लेता है तो उसकी जो कुल उपयोगिता है, यानी इन सब का जोड़ है कुल उपयोगिता, वो कितना हो जाएगा? पच्चीस, पचास, एक सौ चालीस। इसी प्रकार से इनका कितना हो जाएगा? चालीस, पैंतीस और बीस, नाइन्टी फाइव, पंचानवे। हाँ और इसी प्रकार से इसका कितना हो जाएगा? बीस, तीस, पचास और पच्चीस, पिचहत्तर। तो इस प्रकार से जो उसे कुल उपयोगिता प्राप्त होगी तीनों पर खर्च करने से, वो होगी 140 प्लस पंचानवे प्लस पिचहत्तर। तो ये हो जाएगा 140 प्लस पंचानवे प्लस पिचहत्तर। अगर हम तीनों को मिलाते हैं तो 140 और पंचानवे हो गया आपके 235, 235 और पिचहत्तर हो गया दो सौ पैंतीस, एक सौ चालीस, एक मिनट, तीन सौ दस हो गया है ना। तो टोटल कुल उपयोगिता कितनी हो गई? 310 के बराबर। तो अगर वो इस प्रकार से समसीमांत उपयोगिता नियम का पालन करता है तो उसे 310 के बराबर जो है सीमांत उपयोगी, सॉरी, कुल उपयोगिता प्राप्त होती है, जो सर्वाधिक है और यही अधिकतम संतुष्टि का सूचक है, क्योंकि जो द्रव्य की सीमांत उपयोगिता प्रत्येक उपभोग में समान, यानी लास्ट में सब में समान हो गई है। देखिए 20, 20 और 20 सब में समान हो जाने के कारण यही अधिकतम संतुष्टि का बिंदु है। अब अगर हम थोड़ी देर के लिए मान लें कि अगर ये दसवां रुपया जो है वो चीनी पर खर्च नहीं करके और चावल पर खर्च करता तो क्या होता? कुल उपयोगिता कितनी है? 310। अगर ये दसवां रुपया जो है मान लीजिए गेहूं पर खर्च नहीं करता और ये यहाँ चावल पर खर्च कर देता, तो ऐसी स्थिति में क्या होता? क्योंकि उसके सीमांत उपयोगिता 20 के बराबर कम हो जाती और 10 के बराबर बढ़ती, तो 20 माइनस दस is equal to minus दस, तो उसे दस रुपये का दस के बराबर सीमांत उपयोगिता का नुकसान होता और इसका जो कुल उपयोगिता का टोटल है फिर 310 की जगह 300 ही आता। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि वो इस नियम का अगर वो पालन नहीं करता है और एक रुपया कहीं अन्य जगह पर खर्च करता है तो उसकी जो कुल उपयोगिता है वो निश्चित रूप से ही घटती है, जो कि अधिकतम से कम हो जाती है, यानी 310 से कम ही होगी, वो एक रुपया कहीं से भी हटा करके कहीं पर लगाए।
तो इससे ये स्पष्ट हो जाता है कि उपभोक्ता की जो सीमांत उपयोगिता है वो प्रत्येक उपभोग में समान होने पर ही उपभोक्ता को अधिकतम संतुष्टि प्राप्त होगी। अब हम नेक्स्ट ले सकते हैं, इसको एक रेखा चित्र के माध्यम से भी हम समझ सकते हैं। ये जो रेखा चित्र है आपके सामने है ना, इसमें सम सीमांत उपयोगिता रेखा ए बी दर्शाई गई है। जो ए बी रेखा है, बी आगे देखिए एरो टाइप किया हुआ है, है ना, हाँ, ये तीनों वस्तुओं की क्रमशः गेहूं की चार इकाई, चावल की तीन इकाई और चीन की तीन इकाई को प्रदर्शित करती है। क्योंकि इससे ऊपर देखिए, इससे ऊपर क्या है, चीनी में तीन इकाई है, चार सात और दस, और चावल में तीन इकाई है, दो पाँच और आठ, और गेहूं में चार इकाई है, एक तीन छः और नौ। ये जो एक दो तीन ये है वो रुपए जो हमने खर्च किए थे वो लिखे हुए हैं ना। तो इस प्रकार से जो समसीमांत उपयोगिता रेखा है ये बीस के बराबर, जहाँ सीमांत उपयोगिता बीस होती है वहां से निकलती है ए बी रेखा और ये सबको समान कर देती है। आधार रेखा पर जो बने हुए आयत हैं वो रुपए की प्रत्येक इकाई के व्यय से प्राप्त इन वस्तुओं की सीमांत उपयोगिता को व्यक्त कर रहे हैं। गेहूं, चावल तथा चीनी इन सभी में क्रमशः चौथा, तीसरा और दूसरा आयत समान सीमांत उपयोगिता को प्रदर्शित कर रहे हैं और इनके जो सिरों पर छूती हुई एक समसीमांत उपयोगिता रेखा है वो हमने ए बी गुजरती हुई खींची है। अब इस रेखा चित्र को हम एक सॉरी इस समसीमांत उपयोगिता नियम को एक अन्य चित्र द्वारा भी हम देख सकते हैं। ये जो चित्र है आपके सामने ये प्रदर्शित करता है कि अगर उपभोक्ता अपने व्यय को समसीमांत उपयोगिता से विचलित करता है, यानी वहां से हटता है वो, तो उसको होने वाली उपयोगिता की जो हानि है उसको प्राप्त होने वाली उपयोगिता से अधिक होती है, तो उसकी कुल संतुष्टि में कमी आती है। जैसा कि मैंने बताया था, अगर एक रुपया वो गेहूं से हटा करके कहीं चावल पर या चीनी पर कहीं पर भी लगाएगा तो उसके दस के बराबर सीमांत उपयोगिता की हानि होगी। इसमें जो एस एस है ये रेखा समसीमांत उपयोगिता रेखा है और जो डब्ल्यू डब्ल्यू रेखा है वो गेहूं की सीमांत उपयोगिता रेखा है तथा जो आर आर है वो चावल की सीमांत उपयोगिता रेखा है। एस एस सम सीमांत उपयोगिता रेखा चावल की तीन इकाइयों तथा गेहूं की चार इकाइयों को बताती है। यहाँ देखिए, ये जो एन बिंदु है, एन बिंदु आर आर का है चावल का, तो ये चावल की तीन इकाई लेता है और गेहूं की चार इकाई, जहाँ पी बिंदु है नीचे एक्स बिंदु है, यहाँ चार इकाई लेता है। अब उपभोक्ता अपनी मुद्रा को तीन इकाइयां चावल पर और चार इकाइयां गेहूं पर व्यय करके समसीमांत उपयोगिता नियम से अधिकतम संतुष्टि प्राप्त कर रहा है। अगर उपभोक्ता इस आचरण के विपरीत मुद्रा की एक इकाई चावल पर कम खर्च करे और गेहूं पर बढ़ाता दे तो इससे उपभोक्ता को चावल पर मुद्रा की एक इकाई कम व्यय करने से एल एम एन ओ, ये जो क्षेत्र है एल एम एन ओ क्षेत्र, के बराबर उपयोगिता की हानि होती है और उसका उपभोग घट जाएगा, जबकि मुद्रा की एक और इकाई गेहूँ पर खर्च करने से उसकी जो उपयोगिता बढ़ेगी वो इस क्षेत्र के बराबर होगी। तो जैसा कि अब इन दोनों क्षेत्रों को देखने से हमें पता चलता है कि एल एम एन ओ ये वाला क्षेत्र इस पी क्यू यू एक्स क्षेत्र से बड़ा है, यानी जो एक रुपया जब वो गेहूँ से हटा करके नहीं सॉरी एक रुपया जब वो चावल से हटा करके गेहूँ पर खर्च करता है तो ऐसी स्थिति में उसको जो हानि होती है उपयोगिता की, वो लाभ की तुलना में ज़्यादा होती है, तो क्षति उसे ज़्यादा होती है। तो ये जो आचरण है उपभोक्ता के लिए उपयोगी और लाभदायक नहीं होता है। तो स्पष्ट हो जाता है कि समसीमांत उपयोगिता नियम से अगर विचलन करेगा उपभोक्ता तो उसके कुल संतुष्टि में कमी अवश्य आएगी। अब हम लेते हैं समसीमांत उपयोगिता नियम की मान्यताएँ क्या है। इस नियम का जो आधार है, जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ, सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम ही है और उसकी जो मान्यता है सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम की, वे सभी मान्यताएँ इसमें लागू होती है और कुछ और भी इसमें मान्यताएँ शामिल की गई है। जैसे इसमें उपभोक्ता को विवेकशील माना जाता है और वो विवेकपूर्ण ढंग से ही सभी वस्तुओं पर खर्च करता है, ऐसा हम मानकर चलते हैं। फिर है कि प्रत्येक उपभोक्ता की आय सीमित होती है और वह आय का उपभोग अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करने के लिए हमेशा ही प्रयत्नशील रहता है। फिर है कि जिस अवधि में हम इस नियम को लागू कर रहे हैं, उस निश्चित समय अवधि में उपभोक्ता की रुचि, उसका फैशन, उसकी आय सभी जो है स्थिर बनी रहती है, उनमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं आता है। फिर है कि जो मुद्रा की सीमांत उपयोगिता है उस वो भी स्थिर रहती है, उसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा। और विभिन्न इकाइयों से जो प्राप्त उपयोगिता है उसको मापनीय माना जाएगा, यानी उनको मापना संभव है तथा उपयोगिता को संख्या के रूप में व्यक्त करके जोड़ना और घटाना भी संभव होता है। फिर है कि जो एक वस्तु की जो उपयोगिता सारणी होती है वो दूसरी वस्तु की उपयोगिता सारणी से स्वतंत्र मानी जाती है। जैसे हमने कहा गेहूँ, चावल और चीनी तीन लिए हैं, तो गेहूँ की उपयोगिता सारणी, चावल की उपयोगिता सारणी और चीनी की उपयोगिता सारणी, ये तीनों ही एक दूसरे से स्वतंत्र होगी, जुड़ी हुई नहीं होगी।
फिर है कि <clears throat> उपभोक्ता मुद्रा की बहुत थोड़ी थोड़ी मात्रा में, यानी पैसा बहुत कम कम खर्च करके विभाज्य वस्तुओं पर खर्च कर सकता है, यानी सभी जो वस्तुएँ हैं वो छोटी छोटी तथा किसी भी सीमा तक विभाजित की जा सकती है, यानी कि उसको कितना भी छोटा अंश वो खरीद सकता है। तो ये सारी मान्यताएँ हैं, इन मान्यताओं के आधार पर ये समसीमांत उपयोगिता नियम टिका हुआ है। तो इस प्रकार से हमने आज समसीमांत उपयोगिता नियम का अर्थ, उसकी परिभाषा और नियम की व्याख्या उसकी मान्यताओं सहित की है।